कहीं भी झुक जाएगा। मंदिर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मस्जिद या गुरुद्वारा। नहीं, आपको आपको भगवान के दर्शन जहाँ आपकी भावना और प्रेम उमड़ा, वहीं दर्शन हो जाएँगे, पेड़ों में, पंछियों में, पशुओं में, नरों में, बानरों में, बच्चों में, बूढ़ों में, जवानों में। प्रेम के बिना काम नहीं चलता। प्रेम नहीं इसलिए तो फौज फांटे खड़े सारे संसार के। एक देश दूसरे देश से डरा हुआ है। प्रेम नहीं। प्रेम नहीं इसलिए तो एक भाई भूखा मरता है और दूसरा राजमहलों में बैठा है। प्रेम नहीं। प्रेम के बिना कोर्ट कचहरी है। नहीं, क्या ज़रूरत है इनकी? प्रेम हो तो कोर्ट कचहरी हो, क्या ज़रूरत है? प्रेम नहीं इसलिए केस होते हैं, मर्डर केस होते हैं, रेप केस होते हैं, डाके डलते हैं, कोर्ट कचहरी होती है, पुलिस, फौज, फांटे, सब बंदोबस्त होते हैं। प्रेम नहीं। प्रेम के प्रेम के हृदय में, जिनके हृदय में प्रेम होता है, वह सारे गुण विद्यमान हो जाते हैं और परमेश्वर वहीं प्रकट होते हैं जहाँ प्रेम होता है, उससे पहले नहीं। इसलिए किसी महान शायर ने कहा है कि जर्रे जर्रे में है झांकी भगवान की, लेकिन किसी आँख वाले ने इसकी पहचान की। आँख तो होनी चाहिए, कोई ज्ञान चक्षु, कोई अनुभव का चक्षु होना चाहिए, रियलाइजेशन होना चाहिए। और वो रियलाइजेशन सतोगुण से नीचे नहीं प्राप्त होता। जो रियलाइजेशन की भगवान बात कर रहे हैं, वो सतोगुणी व्यक्ति के हृदय में अनुभव होता है उस परमेश्वर का, उस प्रकृति के सौंदर्य का, उस फूल की खुशबू को पहचानने और जानने वाला वही शख्स होता है जिसके हृदय में प्रेम होता है। एक मैंने सुना है किसी संत महात्मा जी के मुँह से, एक माली एक बाग के अंदर नाच रहा था खिले हुए फूलों को देख करके, क्योंकि माली ने उनको बोया था, सींचा था, सुधारा था क्यारियों को, बाग को। जब फूल खिले तो नाच रहा था अकेला मस्त। एक सुनार भी वॉकिंग करने उस पार्क में चला गया। उसने बोला, अरे भाई नाच क्यों रहे हो, क्या हो गया तुमको? बोला, देखते नहीं, ये फूल साक्षात भगवान के जैसे दर्शन हो रहे हैं, बगीचा महक रहा है।
तो मुझे, मैं नाचू नहीं तो क्या करूँ? मुझे बहुत आनंद आ रहा है। आनंद भगवान का रूप है, ध्यान रखिए, सच्चा आनंद। सुनार ने पूछा, मुझे बतलाओ तो सही, इन फूलों में है क्या? कहाँ है भगवान इनमें? कहाँ है आनंद इनमें? तो उसने तोड़ तोड़ के कली कली अलग कर दी एक फूल को सुनार ने। बोले, मुझे तो इनमें कुछ नज़र नहीं आ रहा। तो सुनार को फूलों में खुशबू या आनंद का या प्रेम की खुशबू कैसे आए? सुनार के हृदय में, मन मस्तिष्क में तो सोना ही सोना है। वो कसौटी पे जब तक नहीं कस ले, उसको कैसे सोने को भी वो रिजेक्ट कर देगा, जब तक प्रूफ नहीं करे कसौटी। नहीं, उसके लिए तो माली की ही आँख चाहिए, माली का हृदय चाहिए, जिस जिस माली ने उन बीजों को बोया, अंकुर निकले, सींचा, पौधे बड़े हुए और उनमें नाना प्रकार के फूल निकलने लगे और फूलों से खुशबू महक गया पूरा बाग। तो माली नाचता है। माली ने जो अनुभव किया वो सुनार कभी स्वप्न में भी नहीं कर सकता। सतोगुण के अंदर अनुभव उस परमात्मा का झलकता है, रजोगुण तमोगुण में नहीं। रजोगुण में संसार का अनुभव झलक सकता है, तमोगुण में वो भी नहीं झलकता। तमोगुण नाम ही तमोगुण है, तम यानी अंधकार, जो अंधकार में ही जी रहा है, जो अंधा होके अपने जीवन को जी रहा है। अंधों को आँखें दी जीसस ने, ऐसे ही अंधों को आँखें दी थी। ये मत सोचो कोई आँख फूट गई थी और उसको आँख प्रदान कर दी, नहीं। ऐसे महापुरुष, ऐसे जिनको भगवान का अवतार कहा है, ये ऐसे चमत्कार नहीं दिखाते छोटे मोटे। ये तो पूरे समाज को लाभान्वित करने आते हैं। जो अंधे थे, जो अंधकार में जीवन जीते थे, उनको आँखें दी थी जीसस ने। मुर्दों को ज़िंदा किया था, जो ज़िंदगी को मुर्दे के समान जीते हैं। बीमारों को स्वस्थ किया था, जिनकी मन बुद्धि अहंकार बीमार हैं, जो इस जीवन को बीमारों की तरह, घायलों की तरह जीते हैं। बीमार जैसे बीमारी हो गई हो, रोग लग गया हो, बुद्धि में जंक लग गई हो, विचारों में पाला पड़ गया हो, ऐसे जीते हैं बीमार होकर के। उन बीमारों को स्वस्थ किया, तंदुरुस्त किया। जैसे चैतन्य महाप्रभु जी ने नचाया, चैतन्य महाप्रभु ने डाकुओं को नचाया।
चोरों को नचाया, जिनके पाँव कभी नाचना सीखे ही नहीं उनको नचाया, सोतों को जगाया। कोई भी महापुरुष सोतों को जगाने आता है, अंधों को आँखें देता है, बहरों को कान देता है कि सुनो, अरे सुनो, कैसी ध्वनियाँ आ रही हैं, उस परमात्मा की मुरली बज रही है, मुरली की धुन सुनो। इन हवाओं के माध्यम से सर्वत्र संगीत बद्ध है सारा विश्व, जरा सुनो, उसके पवित्र नामों को सुनो, उनमें कितना रस है, उनका पान करो। चैतन्य महाप्रभु जी, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इसका पान करो। गुरु नानक देव जी ने भी वही श्रवण शक्ति दी, सुनने की शक्ति दी, बहरों को कान दिए, अंधों को आँखें दी, बीमारों को स्वस्थ किया, और जो सोए हुए उनको जगाया। जो सो रहे थे, सोते सोते ज़िंदगी जीते हैं, उनको होश ही नहीं है। सोते आदमी को कुछ होश होता है? सोए हुए आदमी के ऊपर चाहे मच्छर काटे या सांप निकल जाए ऊपर से, उसको पता ही नहीं है। कोबरा निकल रहा है शरीर के ऊपर से, सोए हुए आदमी को पता नहीं है। घर में आग लग रही है, उसको पता नहीं चलता, कहीं सोया पड़ा है, खर्राटे मार रहा है। लेकिन कोई जगाने वाला चाहिए कि अरे मूर्ख खड़ा हो, घर में आग लगी हुई है, बाहर निकल भाग के। संतों ने यही कहा कि संसार दावा नल लीड लोका, ये संसार में दावा नल लगी हुई है, दावाग्नि। लेकिन जो मूर्छित पड़े हैं, सोए पड़े, उनको कैसे मालूम चले कि दा, वो कहेंगे दावा दावाग्नि का है? अरे मदिरालय है, वैश्यालय है, कसिनो है, कार हमारे पास है, हम भ्रमण कर सकते हैं, धन है, पैसा है, किधर आग लग रही है भाई? हमारा सेफ डिपॉजिट है बैंक में, बैंक बैलेंस है, स्विस स्विस बैंक में खाते हैं, किधर आग लग रही है? हमको तो नहीं नजर आता। ये बेकार की बात मत करो। नहीं, जिन्होंने रियलाइज किया इस अग्नि को, उन्होंने कहा कि संसार दावा नल है।
संसार दावा नलली ढलो का त्राणाय कारुण्य घना घनत्वं प्राप्तस्य कल्याण गुणार्णवस्य वंदे गुरु श्री चरणारविंदम। जिन्होंने जाना उन्होंने कहा, बुद्ध ने जाना बतलाया, महावीर ने जाना बतलाया, गुरु नानक देव ने जाना बतलाया, चैतन्य महाप्रभु ने जाना बतलाया, भक्ति विनोद ठाकुर ने जाना बतलाया, प्रभुपाद जी महाराज ने जाना बतलाया, रामकृष्ण परमहंस ने जाना बतलाया, जीसस ने जाना बतलाया, मोहम्मद ने जाना बतलाया। जिन्होंने अनुभव किया उन्होंने बतलाया समाज को कि दावा नल है, निकलो यहाँ से, कहाँ फंसे हुए हो, कहाँ ये भोग विलासों में उतरे हुए हो। नहीं, हमको यू टर्न लेना चाहिए। समाज बहुत विक्षिप्त दशा में है, भयभीत है, एक से दूसरा भयभीत है। देखिए जरा पड़ोसियों को ही, एक पड़ोसी दूसरे से भयभीत है, चोर पुलिस वाले से भयभीत है, पुलिस वाला चोर से भयभीत है, पाकिस्तान इंडिया से भयभीत है, इंडिया पाकिस्तान से भयभीत है, America, Russia, German, London, Korea, South Korea, North Korea, Japan, China, एक दूसरे से भयभीत हैं। पूरा समाज भयभीत है। एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से भयभीत है, एक जानवर दूसरे जानवर से भयभीत है, लेकिन मनुष्य से सारा विश्व भयभीत है। तो मनुष्य की दशा गलत है, मनुष्य जिस डायरेक्शन में जा रहा है वो बिल्कुल गलत है। तो यू टर्न ले सकता है, आज भी यू टर्न ले सकता है, सुख पाएगा, सुखी होगा, निरोगी होगा, जागेगा सोए से, बचेगा दावानल से। आयु सत्व बल आरोग्य सुख प्रीति विवर्धना, तो प्रेम से अपना घट भरेगा, यू टर्न ले लेगा तभी, दिशा परिवर्तन करने से, और कोई जरिया नहीं है। सुख के लिए डोल तो रहे हम, कभी लंदन से इंग्लैंड, इंग्लैंड से अमेरिका, सुख प्राप्त करने, लेकिन मिलेगा नहीं। थोड़ी देर के लिए क्षणिक सुख को सुख मान ले कि आइसक्रीम खा रहे हैं या कार में घूम रहे हैं या एरोप्लेन में उड़ रहे हैं, ये क्षणिक सुख, इसको सुख नहीं कहा। शास्त्रों ने आइसक्रीम के सुख को सुख नहीं कहा, क्योंकि इस सुख के पीछे दुख खड़ा है। वो छाया पड़ रही है तुम्हारे ऊपर, लेकिन पता नहीं चल रहा उस दुख की, उस कार की, उस उस पैसे की दौड़ की, या वो जो तिजोरी भर ली है उसके पीछे बड़ा दुख, भयंकर दुख खड़ा है। या जो चट खा रहे हैं, पी रहे हैं मदिरा, क्या मदिरा के पीछे दुख नहीं खड़ा? मदिरा पीने से ब्रेन नष्ट हो जाता है, वैज्ञानिक प्रूफ है। तो ब्रेन ही नष्ट हो गया तो आपका क्या हाल होगा? भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि बुद्धि नाशो प्रणश्यति, जिस व्यक्ति की बुद्धि नष्ट हो जाती है उसका तो पतन निश्चित है। तो वो तो आप देख सकते हैं, आपकी बुद्धि और मन ही विक्षिप्त है तो आपको कौन इस जीवन में सफल व्यक्ति कहेगा? आहार फाउंडेशन है आपके जीवन का, आपके सुख का, आयु का, बल का। आहार को सुधारना चाहिए। बल भी मनोबल है, आत्मबल है, शरीर, शारीरिक बल है, ये तीनों ही प्रकार के बल आहार पर डिपेंड करते हैं। आहार शुद्धि सत्व शुद्ध हो। जिस व्यक्ति का आहार शुद्ध होता है उसकी बुद्धि शुद्ध होती है, उसका अंतःकरण शुद्ध होता है आहार से, और कोई जरिया नहीं है। आहार ही बिगड़ा हुआ है, विक्षिप्त है, वायलेंटिव है, हिंसक आहार करते हैं, प्रकृति के विरुद्ध जो आहार ग्रहण करते हैं उससे तो विनाश ही होता है समाज का, सभी का। नहीं, गौ का या बैल का या भैंस का या हाथी का, घोड़े का आहार घास है, वो घास में खुश रह सकते हैं, स्वस्थ रह सकते हैं, बलिष्ठ रह सकते हैं, बुद्धि स्थिर रह सकती है। भाई दूसरे तुम आहार करवाओगे तो वो बेकार हो जाएंगे। लोग घोड़े को भी जबरदस्ती मांस खिलाते हैं रेस में भगाने के लिए, वो घोड़े घोड़े नहीं रहे, वो तो अपने जैसे ही बना लिए उन्होंने, अधकचरे कर दिए, ना इधर के रहे ना उधर के। उससे अच्छे तो जब ही थे जो घास खाते थे, तभी उनमें शक्ति थी, सोच समझ थी, दौड़ने की सब प्रकार से बल था। लेकिन मनुष्य के संपर्क में आके जो भी जानवर आएगा वो भी बिगड़ जाएगा।
क्योंकि मनुष्य बिगड़ा हुआ है, मनुष्य प्रकृति के खिलाफ चलता है, लॉ ऑफ नेचर नहीं मानता। तो ये तारतम्य अगर प्रकृति के साथ नहीं है हमारा, तो हम दुखी होंगे और क्या होगा। आयु सत्व बल आरोग्य सुख प्रीति विवर्धना रस्याह स्निग्धाह स्थिरा हृदया आहारा सात्विक प्रिया। ये सात्विक प्रिया, ये सात्विक आदमी के प्रिय भोजन है। स्निग्ध चिकने, घी, दूध, मलाई, मक्खन, स्थिरा, जो बुद्धि को, मन को, वीर्य को स्थिर रख सके। चलायमान बुद्धि वाले को देखिए, बंदर से भी नीचे गिर जाता है स्थिति में, जिसका मन बुद्धि चलायमान है, वीर्य चलायमान होता है, तो किधर भी वो बहाता है, भोग विलासों में चला जाता है। नहीं, ये सब स्थिर होनी चाहिए। तो स्थिर तभी रहेंगे जब हम आहार स्थिर आहार करेंगे। हमारा डेवलपमेंट स्थिर आ, रखने वाले आहार से होगा, और वो सतोगुणी आहार है, भगवान कहते हैं। हृदय को खुश करने वाले आहार, स्निग्धा, चिकने, रस्या रसयुक्त, रसीले, रस कहते हैं जूस को, जूस, जूस वाले, रसीले, गन्ने का रस है, ऑरेंज का रस है, आम रस है, अंगूर का रस है, ऑरेंज इत्यादि अनेकों रस है, एक नहीं, अनार का रस है। शराब के लिए नहीं कहा जा रहा कि शराब सतोगुणी है, कि ये भी तो अंगूर की बेटी है, नहीं, ये सड़ा हुआ अंगूर है, सड़ी दशा में गया हुआ तो तमोगुण है, इसलिए शराब को तमोगुण बोला है। अंधकार में ले जाती है शराब। अंधकार का मतलब ये नहीं कि आपको सूर्य से, उजाले से दूर कर दे कि हमने तो ट्यूबलाइट जला रखी है, सारा शहर जगमगा रहा है, दिन के प्रकाश में रह रहे हैं, कहां हम अंधेरे में? अंधकार में बुद्धि बनाती है, अंधकार में विचारों में दौड़ाती है, झूठी दुनिया में जीना सिखाती है, हिंसा भड़काने वाला आहार है, डराने वाला आहार है, नियत खराब करने वाला आहार है।
शराब पी के आदमी अपने को ही भूल जाता है, फिर दूसरे को क्या पहचानेगा?